इस समय मेरे सामने बैठे हैं Karan और उनके फादर। इनसे बात करते हैं और पूछते हैं कि Karan की यहाँ की परफॉर्मेंस इनको कैसी लग रही है। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
Thank you.
Karan लगातार हमारे प्रोग्राम्स में आ रहा है और बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, हमें तो बहुत पसंद आ रहा है। आप क्या समझते हैं हमारे प्रोग्राम्स के बारे में इसको लेके?
देखिए, जहाँ तक SamSun Creations का सवाल है तो इसके बारे में मैं ये समझता हूँ कि this is a showroom. Showroom means के यहाँ जो भी बच्चे आते हैं उनको पीछे से पूरा ऐसे करके तैयार करके और उनको एक तरह से जैसे हीरे को तराश के फिर शोरूम में लगाते हैं, तो ये SamSun क्रिएशन ये काम कर रहा है।
ये तो आपने बहुत ज़्यादा प्रेस कर दी। हमारी तो एक छोटा सा प्रयास है क्योंकि बच्चे खुद ही इतने टैलेंटेड हैं। हमारा बस उद्देश्य यही है कि कोई बच्चा अगर किसी भी फील्ड में टैलेंटेड है पीछे ना रहे, बस आगे आए। बाकी तो ज़्यादा डिपेंड उनके पेरेंट्स के ऊपर करता है वो कितना इंटरेस्ट लेते हैं। बाकी Karan बहुत लकी है इस मामले में क्योंकि आप दोनों ही, आप और Karan की मम्मी बहुत इंटरेस्ट लेते हैं।
मैं फर्स्ट टाइम ये कैमरे के सामने बैठा हूँ <laughs> तो this is my first chance and मेरी बहुत सी शुभकामनाएं हैं SamSun Creations के लिए और आगे प्रमोशन हो काफ़ी और सिटी में ज़्यादा उसका नाम हो।
अच्छा, चलिए हम आपको टाइम
Thank you.
बल्कि हम अब ना सिर्फ sirsa में, sirsa के आसपास भी हमने अपने प्रोग्राम शुरू कर दिए हैं। ऐलनाबाद, रानिया, डबवाली, कालावाली सब जगह प्रोसेस में है, पर ऐलनाबाद एट प्रेजेंट हमारे प्रोग्राम शुरू हो चुके हैं। तो हमारा यही पर्पज़ है कि बच्चे जो अपनी पहचान बनाना चाहते हैं वो अपने शहर से निकल के और भी काफ़ी जगह जाएं। और मेनली जो ऑब्जेक्ट है SamSun का वो यही है कि एक बच्चे की प्रतिभा को खोज के उसको सामने लाना है जो कि छिपी रहती है।
जी, बिल्कुल ठीक है।